नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सभी। एक बार फिर से आप सभी का हार्दिक स्वागत है आप ही के अपने चैनल मनी गुरुजी पर। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले ipl 2022 के नेक्स्ट मुकाबले के बारे में, जो कि काफ़ी शानदार मुकाबला खेला जाने वाला है Rajasthan Royal versus Kolkata Knight Riders के बीच में। फ्रेंड्स, ये जो मुकाबला खेला जाएगा वो खेला जाएगा अठारह अप्रैल को शाम को साढ़े सात बजे से ब्रेबोर्न स्टेडियम मुंबई के ग्राउंड पर यह मुकाबला खेला जाने वाला है। उससे पहले फ्रेंड्स एक बड़ी अपडेट है आप सभी के लिए, एक गुड न्यूज़ है आपके लिए, वो ये है कि हमारे जो कमेंट गिव अवे फिर से स्टार्ट हो चुके। हमारा जो ऑफिशियल चैनल है मनी गुरुजी, उस पर मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया है और टेलीग्राम पर मैंने पोस्ट कर दिया। ज़्यादा जानकारी के लिए आप टेलीग्राम से जुड़ जाइए, टेलीग्राम की लिंक आपको मिलेगी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में। ध्यान रखना, टेलीग्राम ओनली लिंक से ज्वाइन करना है, जो कि मैंने दी है वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में। तो चलिए फ्रेंड्स, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं मनी गुरुजी स्पेशल फैक्ट के बारे में। यहाँ पर हम बात करेंगे प्लेयर बैटल के बारे में, स्कोरिंग पैटर्न के बारे में, पॉसिबल प्लेइंग इलेवन के बारे में और बहुत सारी ऐसी इन्फॉर्मेशन है जिसे देखकर आप चौंक जाओगे। तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। तो सबसे पहले हम बात कर ले हेड टू हेड मुकाबलों के बारे में। तो अभी तक दोनों ही टीमों के बीच में चौबीस मुकाबले खेले गए हैं, उसमें से ग्यारह मुकाबले राजस्थान ने जीते हैं, तेरह मुकाबले कोलकाता की टीम ने जीते हैं। तो कोई ज़्यादा फर्क यहाँ पर नजर नहीं आता। लेकिन टीम परफॉर्मेंस की हम बात करें तो राजस्थान ने अभी तक पांच मुकाबले खेले हैं इस सीजन में, तीन जीते हैं, दो हारे। वहीं पर कोलकाता की टीम ने छह मुकाबले खेले हैं, तीन जीते हैं, तीन हारे। तो ये तो हुई टीम परफॉर्मेंस की बात। अगर हम बात करें प्लेयर बैटल के बारे में तो प्लेयर बैटल थोड़ा सा चौंकाने वाला है। जैसा कि आप देख सकते हो, संजू सैमसन जब भी खेलते हैं शिवम मावी की गेम में गेंदे, हालांकि इस मैच में खेलेंगे या नहीं खेलेंगे शिवम मावी वो देखने वाली बात होगी, लेकिन रिकॉर्ड बहुत ज़्यादा कमाल का है। देखोगे आप सत्रह गेंदे फेंकी है, पंद्रह रन दिए शिवम मावी ने संजू सैमसन के सामने और चार बार संजू सैमसन को ये आउट कर चुके। फिर हम बात करें जोस बटलर की, जब भी सुनील नारायण की गेंदों को ये खेलते हैं चौपन गेंदों पर इकसठ रन बनाए हैं, लेकिन तीन बार ये आउट हो चुके। फिर संजू सैमसन जब भी सुनील नारायण की गेंदों को खेलते हैं उनसाठ गेंदे के लिए रन सैंतालीस बनाए हैं और तीन बार ये आउट हो चुके। तो ये प्लेयर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले। फिर हम बात करें यहाँ से पेट कमिंस की, जब भी जोस बटलर को ये गेंदे करते हैं एक सौ तिरासी गेंदे की ये टेस्ट रिकॉर्ड है, ये एक सौ तिरासी गेंदे की ये पचपन रन दिए हैं और सात बार आउट कर चुके हैं पेट कमिंस जोस बटलर को। फिर नीतीश राणा की बात करूँ, लास्ट मैच में बहुत अच्छा खेल गए थे, उससे पहले कोई खास काम इन्होंने किया नहीं था। लेकिन युजवेंद्र चहल की सत्तावन गेंदों पर इन्होंने उनसाठ रन बनाए हैं टी ट्वेंटी में और चार बार ये आउट भी हो चुके हैं। तो ये प्लेयर बैटल बहुत ज़्यादा काम आने वाला है, तो प्लीज़ वीडियो टीम बनाते समय इस बातों को ध्यान में रखकर चलिएगा। अब टीम परफॉर्मेंस की हम बात कर लें, प्लेयर परफॉर्मेंस की हम बात कर लें तो संजू सैमसन कोलकाता के सामने जब खेलते हैं बारह मैचों में दो सौ अड़तालीस रन बना है, वो भी बाईस की एवरेज से। रवि चंद्रन अश्विन ने जब भी कोलकाता के सामने, रवि अश्विन की बात करूं, कोलकाता के सामने इन्होंने बाईस मैचों में तेईस विकेट निकाले, इस बात को भी ध्यान में रखकर चलना है। फिर आंद्रे रसेल की बात करें, कोलकाता के सामने ग्यारह मुकाबलों में एक सौ सतहत्तर रन बनाकर आ रहे हैं, उनतीस के एवरेज से, लेकिन विकेट ओनली छह निकाले। अगर आप कैप्टन वाइस कैप्टन बना रहे हो तो ग्रैंड लीग में जरूर से इन्हें आप ड्रॉप कर चल सकते हो। फिर शिवम मावी, जैसा कि मैंने आपको ऊपर रिकॉर्ड दिखाया था, बहुत कमाल का था संजू सैमसन के सामने, लेकिन राजस्थान के सामने भी बहुत अच्छा है, छह मैचों में ग्यारह विकेट ये निकाल चुके थे। कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लग रहा है शिवम मावी को इस मैच में खिलाना चाहिए। फिर जोस बटलर जब भी राजस्थान कोलकाता के सामने खेलते हैं, नौ मैचों में 245 रन बनाए हैं, वो भी 27 की एवरेज से। अब फ्रेंड्स थोड़े से रिस्की प्लेयर में बताने वाला हूँ, अगर वो चल गए तो आपको ग्रैंड लीग तक वोन करवा सकते हैं। उसमें नाम आता है देवदत्त पडिक्कल का, पांच मैचों में 125 रन बना है, 25 की एवरेज से, कभी भी बड़ी पारी में तब्दील कर सकते हैं। वहीं पर हम बात करें सुनील नारायण की, जब भी खेलते हैं राजस्थान के सामने पंद्रह मैचों में एक रन बना है, चौदह की एवरेज है खाली, लेकिन दस विकेट ये निकाल चुके हैं। चलिए फ्रेंड्स अब हम बात कर लेते हैं, जैसा कि पिच रिपोर्ट की अगर मैं बात करूं तो आप सभी जानते हो ग्राउंड जो अभी फिलहाल जो आईपीएल के मुकाबले हो रहे हो बल्लेबाजी अनुकूल विकेट पे ही हो रहे हैं। लेकिन टी ट्वेंटी के रिकॉर्ड क्या कहता है, टी ट्वेंटी रिकॉर्ड ये कहता है कि अभी तक इस ग्राउंड पर अठारह मुकाबले खेले गए, उसमें से नौ मुकाबले पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम ने जीते हैं, नौ ही मुकाबले बाद में बल्लेबाजी करने वाली टीम ने जीते हैं। फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर बहुत कमाल का एक सौ पिचासी का है। दिल्ली टीम ने हाईएस्ट बनाया था दो सौ पंद्रह का, वहीं पर लोवेस्ट था वो था एक सौ पंद्रह रन का। अब आप स्कोरिंग पैटर्न देखिए, स्कोरिंग पैटर्न में आपको देखने को मिलेगा डेढ़ सौ से एक सौ उनसत्तर के बीच यहाँ पर तीन बार बने, एक सौ सत्तर से एक सौ उन्नबे के बीच नौ बार बने और एक सौ नब्बे से ऊपर यहाँ पर छह बार बने। तो कहने का मतलब इस ग्राउंड पर स्कोर तो हाई ही बना है, तो मैं मान के चलूंगा एक सौ सत्तर प्लस का स्कोर हमें यहाँ पर देखने को मिल सकता है। अगर आईपीएल के रिसेंट गेम की मैं बात करूं तो आप देखोगे, जैसा कि मैंने आपको बताया कि एक सौ सत्तर से ऊपर स्कोर हमें देखने को मिल सकता है। क्यों मिल सकता है, उसका रीजन ये कि आप देखोगे अभी तक जो आईपीएल में स्कोर बना है एक सौ सतहत्तर, एक सौ उनासी, दो सौ दस, दो सौ ग्यारह, फिर आप देखोगे एक सौ अस्सी, एक सौ छब्बीस, फिर आप देखोगे एक सौ उन्नबे, एक सौ नब्बे, फिर आप देखोगे दो सौ पंद्रह, एक सौ इकहत्तर, एक सौ पिचहत्तर, एक सौ छिहत्तर, फिर एक सौ निन्यानवे, एक सौ इक्यासी। तो मतलब ओवरऑल जो अभी तक स्कोर हमें देखने को मिला है वो एक सौ सत्तर के ऊपर का ही देखने को मिला है। तो मैं मान के चल रहा हूँ एक बार फिर से हाई स्कोर यहाँ पर हमें देखने को मिल सकता है। बात कर ले दोनों ही टीमों की पॉसिबल प्लेइंग इलेवन के बारे में। उससे पहले फ्रेंड्स अगर आप भी कमेंट गिव अवे में पार्टिसिपेट करके कैश जीतना चाहते हो तो टेलीग्राम से जुड़ जाइए, टेलीग्राम पर सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। टेलीग्राम की लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में। बात कर लेते हैं कोलकाता टीम से, तो वेंकटेश अय्यर के साथ में एरोन फिंच आपको ओपनिंग करते हुए नजर आ सकते हैं। फिर श्रेयस अय्यर है, Nitish Rana, Sheldon Jackson, Andre Russell, Pat Cummins. फिर हम बात करें यहाँ से सुनील नारायण, उमेश यादव, शिवम मावी। शिवम मावी या अमन अमन खान दोनों में से कोई एक खेल सकता है, लेकिन रिकॉर्ड को देखकर शिवम मावी को खिलाना चाहिए। फिर वरुण चक्रवर्ती। अब बात करें लास्ट मैच की, तो कोलकाता ने लास्ट मैच में क्या किया था, उमेश यादव ने चार ओवर में इकतीस रन दिए, लेकिन इन्हें विकेट नहीं मिला था, लेकिन स्टार्ट इन्होंने बहुत अच्छा किया इस सीजन में। फिर पेट कमिंस ने लगभग चार ओवर किए, चालीस रन दिए, एक विकेट लिया। आंद्रे रसेल ने ओनली दो ओवर गेंदबाजी की, दो विकेट निकाल दिए, बीस रन देकर। अमन खान को कोई विकेट मिला नहीं। वरुण चक्रवर्ती तीन ओवर में पैंतालीस, वहीं पर सुनील नारायण ने चार ओवर में तेईस रन दिए, कोई भी विकेट इनको मिला नहीं था। बात कर ले Rajasthan Royals की टीम से, तो राजस्थान की जो बल्लेबाजी है बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। जैसा कि आप जोस बटलर को देख सकते हो, देवदत्त पडिक्कल है, संजू सैमसंग है, रशी वेंडन है, शेमरोन हेटमायर है, रियान पराग है, रविचंद्रन अश्विन भी बल्लेबाजी कर सकते हैं। तो नंबर सात तक इनकी बल्लेबाजी नजर आती है। फिर आप गेंदबाजी की बात करें तो गेंदबाजी भी इनकी अच्छी है, रविचंद्रन अश्विन है इनके पास। फिर नवदीप सैनी या कुलदीप सेन में से कोई एक खेल सकता है। युजवेंद्र चहल है, प्रसिद्ध कृष्णा है और ट्रेंट बोल्ट फिट हो चुके हैं, तो कहीं ना कहीं ट्रेंट बोल्ट इस मैच में आपको खेलते हुए नजर आ सकते हैं। लास्ट मैच की गेंदबाजी की बात करें तो जिम्मी निशम खेले थे ट्रेंट बोल्ट की जगह पर, तीन ओवर में उनतीस रन दिए थे लेकिन विकेट नहीं ले पाए। प्रसिद्ध कृष्णा ने चार ओवर में पैंतीस रन दिए, इनको भी विकेट नहीं मिला।
कुलदीप सेन अच्छा काम कर रहे हैं, लेकिन रन बहुत लुटाए थे, चार ओवर में इक्यावन रन देकर एक विकेट। चहल ने चार ओवर में बत्तीस रन देकर एक विकेट। रियान पराग ने एक ओवर किया था, एक विकेट लिया था, लेकिन रन बारह दिए थे। वहीं पर रविचंद्रन अश्विन के लिए ये सीजन इतना ज़्यादा अच्छा नहीं जा रहा, इनको कोई भी विकेट नहीं मिला था। तो चलिए फ्रेंड्स देख लेते हैं क्या रहेगी मेरी टीम। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हम फैन टू प्ले ऐप के साथ साथ ड्रीम ऐप की टीम भी हम यहाँ पर देखने वाले, मेन टीम और बैकअप टीम हम दोनों देखेंगे। तो प्लीज़ पूरा वीडियो देखिएगा। और उससे पहले आपको एक चीज़ बता दूं कि ये जो ऐप है, ये जो आप स्क्रीन देख रहे हो वो देख रहे हो फैन टू प्ले ऐप की। फैन टू प्ले ऐप जरूर से डाउनलोड कीजिए, लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में डाउनलोड करती है, आपको जो बोनस मिलेगा यहाँ पर हंड्रेड परसेंट लीग चलती है, तो हंड्रेड परसेंट बोनस से आप खेल सकते हो। पहला डिपॉजिट करोगे तो आपको दो सौ परसेंट तक यहाँ पर बोनस मिल रहा है, और जो आपके पास बोनस पड़ा हुआ है तो पच्चीस परसेंट बोनस आप ग्रैंड लीग में भी यूज़ कर सकते हो। बहुत अच्छा ऐप है फैन टू प्ले, लिंक मैंने वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दी है, तो डाउनलोड कर लीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स हम कॉम्बिनेशन की बात कर लेते हैं। तो मेरा जो मेन कॉम्बिनेशन होगा फैन टू प्ले ऐप पर, फिर हम ड्रीम की बात करेंगे। तो फैन टू प्ले ऐप पर आप मेरा कॉम्बिनेशन देख लीजिए। तो मेरी जो टीम होगी उसमें मैंने संजू सैमसन, जोस बटलर, देवदत्त पडिक्कल को लिया है, फिर Aaron Finch, Shreyas Iyer, Sunil Narine, Andre Russell, Umesh Yadav, Yuzvendra Chahal, Pat Cummins और ट्रेंट बोल्ट। ट्रेंट बोल्ट नहीं खेलेंगे तो हम चेंज कर देंगे, लेकिन हाई चांस है इनके खेलने के। कैप्टन मैंने बनाया है आंद्रे रसेल को, वाइस कैप्टन मैंने बनाया है बटलर को, आप चाहें तो चेंज भी कर सकते हैं। ये मेरी मेन टीम होगी फैन टू प्ले ऐप पर। अगर मैं बैकअप टीम की बात करूँ तो मेरी जो बैकअप टीम होगी कुछ इस प्रकार आपको देखने को मिलेगी। तो बैकअप टीम देख सकते हो, इसमें जोस बटलर, संजू सैमसन को लिया, यहाँ पर मेरे पास हेटमायर आ गए, फिर श्रेयस अय्यर, देवदत्त पडिक्कल, यहाँ पर मैंने सुनील नारायण की जगह वेंकटेश अय्यर को लिया है, फिर Andre Russell, Trent Boult, Pat Cummins, Yuzvendra Chahal और उमेश यादव। तो ये मेरी बैकअप टीम रहेगी फैन टू प्ले ऐप की, तो जरूर डाउनलोड कीजिएगा। और फ्रेंड मेन और बैकअप टीम आपको कहाँ ज्वाइन करनी है, जहाँ पर आप थ्री मेंबर फोर मेंबर खेल रहे हो, मल्टीपल एंटर कीजिए, दोनों टीमों को साथ में एंटर कीजिए, बाकी आपकी चॉइस है आप किस तरह से खेलना चाहते हो। तो चलिए फ्रेंड्स अब ड्रीम ऐप की देख लेते हैं क्या रहेगी मेन और बैकअप टीम। उससे पहले फ्रेंड्स आप सभी को बता दूं, हमारे टेलीग्राम मनी गुरुजी पर चल रहा है कैश गिव अवे, जिसमें मैंने एक आसान सा आपको क्वेश्चन पीछे पूछा है, वो आपको कमेंट में आंसर करना है और आप जीत सकते हो अच्छा खासा पेटीएम कैश। ध्यान रखना, टेलीग्राम मनी गुरुजी के नाम से छत्तीस हज़ार सात सौ यूजर हमारे साथ जुड़ चुके हैं, आप भी जुड़ जाइए। लिंक मैंने दे दी है वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में, उसी लिंक से आपको मैं टेलीग्राम पर फॉलो करना है। देख लेते हैं क्या रहेगी मेरी टीम। तो फ्रेंड्स आप ड्रीम की भी टीम देख सकते हो, जैसा कि बहुत सारी मुझे रिक्वेस्ट आती है, बहुत सारे मैसेज आते हैं कि हम ड्रीम की भी टीम दीजिए। तो ड्रीम की जो टीम रहेगी मेरी कुछ इस प्रकार रहेगी, Jos Buttler, Sanju Samson, Devdutt Padikkal, Aaron Finch, Shreyas Iyer, फिर Andre Russell, Pat Cummins, Umesh Yadav, फिर आप देखोगे युजवेंद्र चहल, ट्रेंट बोल्ट और कुलदीप सेन को मैंने लिया। कुलदीप सेन अच्छा काम करें, अगर ये नहीं खेलते तो इनकी जगह जो भी आठ पॉइंट का अच्छा खिलाड़ी खेलेगा हम उसे अपनी टीम में ले लेंगे। तो ये तो रहेगी मेरी मेन टीम। अगर मैं मेरी बैकअप टीम की बात करूँ ड्रीम की, तो मेरी जो बैकअप टीम रहेगी कुछ इस प्रकार रहेगी।
तो फ्रेंड्स मेरी जो ड्रीम की बैकअप टीम रहेगी वो आप देख सकते हो। यहाँ पर मैंने संजू सैमसन को नहीं लिया क्योंकि इस सीजन में इतना का अच्छा काम उन्होंने नहीं किया। तो यहाँ पर मैंने बटलर, श्रेयस अय्यर, हेटमायर, देवदत्त पडिक्कल, हेटमायर मेरी टीम में आ जाते हैं। फिर Andre Russell, Pat Cummins, Venkatesh Iyer को मैंने लिया है। यहाँ पर मैंने सुनील नारायण को लिया है। फिर युजवेंद्र चहल, ट्रेंट बोल्ट और प्रसिद्ध कृष्णा। अब फ्रेंड्स किसी प्रकार का अगर मैं कोई भी चेंजेस करूंगा तो मैं आपको टेलीग्राम पर बताऊंगा। और फ्रेंड्स जो गिव अवे चल रहा है, कमेंट गिव अवे, उसकी लिंक मैंने वीडियो के नीचे, मतलब टेलीग्राम की लिंक मैंने वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दी, तो गिव अवे में पार्टिसिपेट जरूर करना और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you very much.